हमारे एपिसोड की शुरुआत में हम इसागी को देखते हैं जो कि काफी ज्यादा खुश होता है कि उसे Blue Lock के टॉप 11 में सेलेक्ट कर लिया गया है। और इसी में ईगो एक समस्या को सामने रखते हुए बोलने लगता है, लोगों से पहले मुझे यूनियन के ऑफिशियल हेडक्वार्टर प्रेसिडेंट की तरफ से कॉल आई थी। उसने मुझे बताया है कि तोशी साई जापान के यू ट्वेंटी के फॉरवर्ड्स को देख के काफी ज्यादा डिसअपॉइंट हुआ है। बात से बता इतोशी साई ने एक कंडीशन रखी है कि अगर वो लोग वाकई में चाहते हैं कि वो मैच में पार्टिसिपेट करे, वो प्रेसिडेंट मुस्कुराते हुए बोलने लगता है अगर हम उसकी कंडीशन से इनकार कर देते तो वो मैच नहीं खेलेगा, और अगर वो मैच नहीं खेलेगा तो यू ट्वेंटी का मैच ऑफिशियली खुद कैंसिल हो जाएगा। इसी तरह ईगो इस कंडीशन का जिक्र ही कर रहा होता है, तभी कहानी एंटीना गाय मतलब के शीदों पे जाती है कि जोर जोर से चिल्ला रहा होता है कि मेरे को यहाँ से बाहर निकालो, तुम हरामियों में अगर जर्रा सी भी हिम्मत है तो मेरा सामने से आके मुकाबला करो। शीदो ये सब कुछ फट फट के बोल ही होता है कि तभी तभी उससे अपने आप ही मिलने वहां तक खुद चल के आता है लिविंग लेजेंड। नहीं बल्कि मैं तो कहूंगा लिविंग लेजेंड का अल्फाज भी उसके लिए काफी ज्यादा छोटा है। खैर वो शख्स कोई और नहीं बल्कि इतोशी साई होता है। वो आते सारे शीदो की तरफ धीरे धीरे कदम लेते हुए अब बोलने लगता है, हेलो मेरे छोटे शैतान। शीदो अब उसे देख के बोलने लगता है, तू अब तू कौन है? तोशी साई उसका जवाब ना देता बल्कि अपना ही बोलता जाता है, ये Blue Lock तुम्हारे लिए काफ़ी छोटी जगह है, काफ़ी छोटा कैद है तुम्हारे लिए, इसलिए मैं मैं तुम्हें यहाँ से आज़ाद करने आया हूँ। मैं तुम्हारे लिए Blue Lock की चार दीवारी को गिराने आया हूँ। मुझे तुम्हारी ईगो चाहिए, मुझे तुम्हारा जुनून चाहिए, वो जज्बा चाहिए, वो भड़कते हुए शोले, वो इंटेंसिटी। तो इसलिए मैं चाहता हूँ तुम मेरी खातिर तबाही मचाओ। कहानी दोबारा से ईगो पे जाती है और वो बोलने लगता है, तो तोशी साई की कंडीशन थी वो कोई और नहीं बल्कि शीदो था। उसने शीदो को चुना है कि वो जापान की तरफ से लड़ेगा, ना कि Blue Lock की तरफ से। ये बात सुनने के बाद सबसे ज्यादा रिंग की फटती है, यहाँ तक फट के चार हो जाती है। इसी के साथ ईगो बोलता है Blue Lock की रेगुलर अनाउंसमेंट यहाँ पे खत्म होती है। ईगो जिम्पाची सिस्टम्स की कुछ फाइल्स वगैरह पे क्लिक करते दौरान बोलने लगता है, Blue Lock का फ्यूचर अब तुम लोगों की कंधों पे है। अगर तुम लोग हारोगे तो Blue Lock यहाँ पे मिट जाएगा। हमारे प्रोजेक्ट का नाम सबसे बड़े फेलियर में आएगा इतिहास में, और जब Blue Lock मिटेगा वो Blue Lock तुम लोगों के सॉकर फ्यूचर के साथ मिटेगा। मेरे इस बात को अपनी अकल और जहन में बिठा दो। इतिहास में सबसे बेकार माने जाएंगे हम, इतिहास में सबसे दो नंबर माने जाएंगे। Blue Lock के प्रोजेक्ट का नाम सिर्फ एक ऐसा होगा जिस पे करोड़ों अरबों लुटाए गए सिर्फ फेल होने के लिए। सिलेक्शन के दौरान हमें बीच में कुछ मुश्किलात का सामना करना तो पड़ा है, पर अब स्टेज पूरे तरीके से सेट हो गया है और अब हमारे पास सिर्फ और सिर्फ पंद्रह दिन ही बाकी है और इन पंद्रह दिनों में हम करने को जा रहे हैं
एक गजब किस्म की ट्रेनिंग। उस ट्रेनिंग से गुजरने के बाद ही तभी तुम लोग खिलाओगे एक मुकम्मल टीम। मैं पहले ही बता दूं, गलती की यहाँ पे कोई गुंजाइश नहीं है।
हालांकि रिन उसकी बड़ी बड़ी बातें सुनने के बाद काफ़ी ज़्यादा सीरियस होकर बोलने लगता है, अरे तू क्या इतनी बड़ी बड़ी स्पीच दे रहा है, जबकि मेरे लिए मैच, मेरे लिए मैच सिर्फ एक ऐसा ही है जो कि मेरे रास्ते में एक पत्थर की मिसाल है। और इसके ठीक पीछे बाकी प्लेयर्स भी अपने शोलों से उभरते हुए रिन की हाँ में हाँ मिलाते हैं, जहाँ पे उनके चेहरे इस बात की साफ साफ गवाही दे रहे होते हैं कि ये मैच तो, ये मैच तो सिर्फ हमारी शुरुआत होगी, हमने वर्ल्ड बेस्ट स्ट्राइकर कहलाना है। तब कहीं जाके ईगो को एहसास होता है कि हाँ यार Blue Lock नाम है इस जगह का। साथ ही साथ उसे इस बात का भी शायद से एहसास होता है कि उन्हें ऐसा बनाने वाला मैं खुद ही हूँ। इस बात पे फिर वो बोलने लगता है, ठीक है आज के दम से और आज के रोज से तुम ईगोइज्म की ट्रेनिंग कैंप यहाँ से शुरू होती है। और इसी के साथ हमारा चैप्टर यहाँ पे खत्म होता है।